इस वक्त मैं Bareilly के पंजाबपुरा इलाके में मौजूद हूं, जहां वकीलों वाली कॉलोनी है ये, और इस कॉलोनी में हर घर के बाहर एक पोस्टर चस्पा है और उस पोस्टर पे लिखा है सामूहिक पलायन। ये इस तरह के जो आप जो पोस्टर लगे हुए देख रहे हैं, ये पोस्टर जो है Bareilly के जिस इलाके में मौजूद हूँ, वकीलों वाली गली में, पंजाबपुरा इलाके में, वहाँ पे हर एक घर के बाहर ये सामूहिक पलायन का ये पोस्टर लगा है। और इस गली में जो लोग हैं उनका साफ तौर पर कहना है कि हम सामूहिक पलायन करने की तैयारी कर रहे हैं। दरअसल पूरा मामला ये है कि जो पूरा इलाका है ये एक तरीके से यहाँ पे तमाम जो लोग रहते हैं वो हिंदू बिरादरी से आते हैं और उनका साफ तौर पर कहना है कि उनके ही बीच के एक शख्स विशाल सक्सेना नाम के व्यक्ति जो यहाँ रहता था, जिसका पैतृक घर था इस इलाके में, उसने अपने घर को एक विशेष मजहब को बेचा है। एक विशेष मजहब से ताल्लुक़ रखने वाले एक महिला शबनम हैं, उनको बेचा है। इसके बाद इस पूरे कॉलोनी में एक कहीं ना कहीं जो है एक विरोध और विद्रोह दोनों का स्वर दिखने लगा है। ये वो घर है, दिखाना चाहूँगा आपको। ये घर विशाल सक्सेना नाम के व्यक्ति का था, पैतृक उसका आवास है, जिसको उसने जुलाई महीने में एक 60 वर्षीय महिला है शबनम, उनको बेचा है। और तब से इस पूरे इलाके के जो लोग हैं वो लगातार गुस्से में है, उनके भीतर एक नाराजगी है और वो साफ तौर पर पुलिस प्रशासन सरकार सबसे इस बात की मांग कर रहे हैं कि इसका बेनामा जो है वो रद्द किया जाए, अन्यथा यहाँ के जो लोग रहने वाले हैं वो यहाँ से सामूहिक पलायन करेंगे। तो देखिए, पहले मैं आपको इस पूरे, इस पूरे मोहल्ले का आपको हाल दिखाता हूँ कि देखिए, एक तस्वीर आपको मैंने दिखाई, एक और तस्वीर आपको मैं दिखा रहा हूँ कि देखिए यहाँ पे भी पोस्टर लगे हैं सामूहिक पलायन। और इस तरह के जो पोस्टर हैं, ये पोस्टर एक जगह नहीं बल्कि कई जगह लगे हुए हैं। और देखिए, आपको आगे भी मैं ये तस्वीर दिखा रहा हूँ कि देखिए यहाँ पे जो महिलाएं हैं, ये लोग भी जो यहाँ के स्थानीय लोग हैं, सबके हाथों में पोस्टर है और यहाँ लोगों में काफी ज्यादा गुस्सा देखने को मिल रहा है। देखिए, जैसे हम यहाँ पहुंचे हैं, आसपास के जो लोग हैं वो मोहल्ले के लोग वो बाहर आ रहे हैं और हम इनसे बात करने की भी कोशिश करेंगे। सामूहिक पलायन का आपने हाथ में रखा हुआ ये पोस्टर, किस बात को लेकर के पलायन है और क्या विरोध है आपका?
विरोध यही है सर हमारा कि हिंदू समुदाय के जिस शख्स ने बेचा है मकान, उसका विरोध हम कर रहे हैं। और हमारा मत यही है सबका कि वो जो मकान है वो हिंदू को ही दिया जाए। मुस्लिम समुदाय के साथ हमारी संस्कृति मैच नहीं होती है और यहाँ सब हिंदू हंड्रेड परसेंट हिंदू लोग ही रहते हैं। तो थोड़ा हमारा इसी चीज़ को लेके विरोध है कि हिंदू समुदाय का मकान हिंदू समुदाय को दिया जाए।
आपका जो घर है, मैंने देखा कि दीवार बीच की एक है, जो घर विशाल सक्सेना ने शबनम को बेचा है उसकी दीवार और आपके घर की दीवार एक है। आप किस बात को लेकर विद्रोह कर रहे हैं?
अब यही है कि तीज त्योहारों पे दिक्कत पैदा करेंगे वो लोग, और हम चाहते हैं हिंदू का मकान है, हिंदू को ही दिया जाए।
आप भी यही चाहती हैं?
हाँ जी, क्योंकि मेरा बिल्कुल पास में मकान है यहाँ पर। मैं अकेली रहती हूँ, मेरे हस्बैंड है नहीं, इसलिए मेरे को ज़्यादा दिक्कत होगी यहाँ पर।
ज्यादा दिक्कत होती है। भाई साहब, एक बात मैं आपसे जानना चाहूँगा, जरा पाए कि अगर किसी मुस्लिम शख्स ने खरीदा है तो उससे क्या आप लोगों को नाराजगी है, क्या समस्या अगर कोई मुस्लिम ने अगर खरीदा है तो?
उनके रीति रिवाज अलग हैं, हमारे रीति रिवाज अलग हैं। वो अपने क्षेत्र में रह रहे थे, हमें कोई उनसे वो नहीं है लड़ाई झगड़ा। हमारा कहना केवल ये है कि हिंदू समाज में हमारी होली जलती है और दिवाली होती है, आए दिन झगड़े होंगे, उस झगड़े को निपटाने के लिए हम ये चाहते हैं कि हिंदू समाज के किसी व्यक्ति को भेज दें, हमें इससे मतलब नहीं कि मोहल्ले वालों को दें, किसी को भेज दें। और जो जिसने बेचा है उसने भी नहीं बताया, जिसने खरीदा उसने भी नहीं हम लोग को बताया कि हम खरीद रहे हैं। गोपनीय तरीके से मकान पूरा खरीदा गया। और ऐसी स्थिति में मुझे ऐसा लगता है कि पीछे से कोई फंडिंग हो रही है, जो फंडिंग हो रही है लब जमीन वाली वो चल रही है कि उनका कुछ विकल्प नहीं है कि इतना हिंदू एरिया है, हिंदू एरिया में मुसलमान एक आके खरीद ले मकान बीच का, तो ऐसी स्थिति में मुझे ऐसा लगता है कि मैं एडवोकेट हूँ, मैं कचहरी में कई तरह के केस देखते हुए आऊँ, और ऐसा है कि वो आए हिंदू समाज को भेज दें, कोई दिक्कत नहीं, कोई लड़ाई नहीं।
किस तरह की फंडिंग की बात आप कर रहे हैं और किस तरह के फंडिंग की मंशा क्या आपको लग रही है जो आप दावा कर रहे हैं फंडिंग है?
फंडिंग की ऐसी मंशा है कि जो शबनम है कुमारी, उनका जो भाई है वो फूल बेचता मजार पे। फूल बेचने वाले की ऐसी आर्थिक स्थिति नहीं होगी कि वो ग्यारह अट्ठारह लाख का मकान ग्यारह लाख में खरीद ले। इसके पीछे क्या मंशा उनकी, ये तो वही बता पाएंगे। जो चेक लगाए गए हैं वो किसने दिए हैं? हमारे वहाँ मौलाना साहब बैठते वो बिहार के हैं, वो गंडा ताबीज का काम करते हैं, वो पैसा सब उन्हीं का लगा हुआ है। हमें ऐसा सूचना मिली है कि वो पैसा सब उन्हीं का लग रहा है और ये केवल एक मोहरा है, फंडिंग इसलिए इनके ऊपर हो रही है।
लेकिन क्या मंशा लग रही है फंडिंग मोहरा जो आप बात इस बातें कर रहे हैं, क्या मंशा लग रही है? क्या
मंशा ये लग रही है कि उसके आसपास के मकान भी उनका खरीदने का उद्देश्य है। वो यहाँ पे गेस्ट हाउस टाइप का बनाएंगे, आगे जो पीछे मकान हिंदू का वो भी खरीद लेंगे हल्के हल्के। और उनकी ये है कि जो ग्यारह लाख का मकान है उसकी जांच करी जाए, अट्ठारह लाख का मकान ग्यारह लाख में कैसे खरीद लिया गया। ये है।
जांच की बात कर रहे हैं आप लोग चाह रहे हैं कि बेनामा रद्द किया जाए?
जी, हम लोग यही चाह रहे हैं कि बैनामा को रद्द किया जाए और वो हिंदू वाला मकान हिंदू को ही दिया जाए, जिससे कि बच्चों वगैरह को, हम लोगों को कोई तकलीफ ना हो।
तकलीफ की बात कर रही हैं, क्या सुरक्षा की भावना आप लोगों के भीतर है?
बिल्कुल असुरक्षा की भावना है। हमारे क्या ये शिवरात्रि वगैरह का जुलूस सामने से ही निकलता है, होली दिवाली भी इधर लेडीज भी हिंदू की सब इधर से ही आती है, मजार की तरफ से नहीं जाती है। तो इन लोगों का तो दिन का आए दिन का बैठना हो जाएगा, वो अभी से ये चालू कर दिया हुड़दंगबाजी। इसलिए हम चाहते हैं कि हिंदू का हिंदू को दे दी जाए तो हमें कोई दिक्कत नहीं होगी, हम लोग भी सुख चैन से रहे, वो लोग भी सुख चैन से रहे।
किस तरह की हुड़दंगबाजी शुरू कर दी आप जैसे कि बता रहे हैं?
ऐसा है ना भैया, जैसे कि ये हमारा ये जो गली है, यहाँ पर हम सारे लोग मिल करके त्यौहार मनाते हैं। यहाँ से वहाँ तक हम लोग कहीं भी होली हो, दिवाली हो, सब ज्वाइन करके खेलते हैं। तो अब अगर मान लीजिए बीच में एक मोहम्मडन रहता है, तो अगर मान लीजिए उसको हमारी वजह से कुछ समस्या होती है, तो उससे आप समझते हो ना कि अगर मान लीजिए एक रंग की छींट भी पड़ गई उसके ऊपर, तो एक सांप्रदायिकता का माहौल पैदा होगा नहीं होगा। यहाँ पे तो हम लोग जब खेलते हैं तो वहाँ उस चौक से लेकर के वो गली के नुक्कड़ तक रंग ही रंग होता है। दिवाली होती है, सारे यहीं पे सड़क पे ही पटाखे सब लोग इकट्ठे हो जाते हैं, एक साथ ही करते हैं। गणेश चौथ है, यहाँ पे दही हांडी बनती है, मतलब हर चीज़ हमारे यहाँ सामूहिक होती है। और अगर एक बीच में हम लोगों के बिल्कुल अगर कोई ऐसा आ जाएगा तो आप खुद ही समझो कि इसमें प्रॉब्लम होगी या नहीं होगी।
इस बात को लेकर के आप लोग चिंतित हैं। तो आप लोगों ने सामूहिक पलायन का जो पोस्टर लगाया है, तो यानी क्या पलायन की तैयारी कर रहे हैं?
हाँ जी जरूर, क्योंकि देखिए आप जैसा कि देख रहे हैं हमारे सभी हिंदू परिवार ही रहते हैं और आज से नहीं, कब बहुत टाइम से है ना। अब विशाल सक्सेना जी ने जो अ, मकान सेल आउट करा वो दूसरे समुदाय में करा, क्यों? उनको पता है कि ऐसा तो नहीं है इससे पहले भी मकान यहाँ पे सेल नहीं हुए हुए हैं। मैंने खुद अपना मकान सेल किया है, लेकिन एक हिंदू को, है ना, तो वो भी कर सकते थे, लेकिन ऐसा क्यों क्या है, उनकी क्या मंशा रही है, है ना। तो हम लोग भी यही चाहते हैं कि हिंदू ही परिवार आए, वरना हमें मजबूरन पलायन करना पड़ेगा।
पलायन करना पड़ेगा।
हाँ जी, मजबूरन।
आप लोग सरकार से मांग कर रहे हैं?
हाँ जी, हम प्रशासक से हम्बल रिक्वेस्ट करते हैं कि वो हमारी समस्या को समझें और उसका निवारण करें, और हम सब यही आशा करते हैं कि आज के दौर में हमारी समस्या जरूर सुनी जाएगी और उसका निवारण अवश्य ही किया जाएगा। हम प्रशासन पे पूरा ही अपना इस बात को ये सोचते हैं कि वो अवश्य हमारी समस्या का समाधान करेंगे।
अवश्य समाधान करेंगे। मैं एक, मैं एक बात यह भी जानना चाह रहा हूं कि आप पार्षद हैं, वकील साहब ने कहा कि खास मंशा से ये घर बेचा गया है, एक मंशा है, आपको क्या लगता है? और क्या पलायन को लेकर के आप लोगों ने पूरा मन बना लिया है कि अगर नहीं हुआ तो पलायन ही करेंगे?
देखिए, ये हमारे यहाँ की महिलाएं जो हैं, ये इस बात पे एडामेंट हैं कि अगर हमारी बात को नहीं सुना गया तो हम पलायन करेंगे, ठीक है ना। अभी किसी एक हिंदू हैं विशाल सक्सेना जी, उन्होंने अपना मकान जो है वो दूसरे समुदाय को बेच दिया, जबकि ये गली जो है हमारी हिंदू बहुल है, वकीलों वाली गली पंजाबपुरा। मेरा मानना ये है कि आने वाले समय में अगर कोई मोहम्मडन उसमें रहता है तो आने वाले समय में स्थिति बहुत खराब हो सकती है, क्योंकि हमारे यहाँ तीज त्यौहार है। आने वाले समय में हमारे बच्चे होली पर रंग खेलेंगे, खुदा ना खास्ता उन पर अगर रंग पड़ जाता है तो परेशानी का सबब बनेगा और स्थितियां विभिन्न हो जाएंगी। तो मेरा प्रशासन से यही विनती है कि इसको संज्ञान लेते हुए इस पर शीघ्र कोई ना कोई उचित कार्रवाई करते हुए इस बैनामे को पलटवाया जाए और इस पर उचित कार्रवाई की जाए।
तो आपके सोसाइटी के लोग कह रहे हैं कि अन्यथा वो पलायन करेंगे।
नहीं, बिल्कुल, अगर हमारी बात को नहीं समझा गया तो ऐसी स्थिति में हम नहीं रह पाएंगे, क्योंकि इन लोगों का खाना बाहर पकाया जाता है, संकीर्ण गली है, निकलने बैठने माता बहनों को परेशानी होगी। इसलिए हमारी माता बहनें ये विचार करे हुई हैं कि अगर इस पे संज्ञान नहीं लिया जाता है तो हम इसका पलायन सामूहिक जरूर करेंगे।
आप एक दंगे की बात बता रहे थे, क्या बता रहे थे आप?
क्या चीज?
आपने कहा कि
2010 में यहाँ दंगा हुआ था, दंगा यहीं से शुरुआत हुई थी। सुनने में जो आया था कि दंगे का जो है मास्टरमाइंड इन्हीं सराय में ही रहते हैं और जो बाहर के बिहार के आए हुए हैं मुल्ला जी, उनकी भी जांच होनी चाहिए। वो फंडिंग कर रहे हैं सब। उनका उद्देश्य ये है कि यहाँ से लेके एक मकान खरीदा, फिर दूसरा मकान खरीदेंगे, फिर तीसरा मकान खरीदेंगे, यहाँ गेस्ट हाउस टाइप का बनाएंगे अपना, जैसा कि चल रहा है आजकल हम देख रहे हैं। और हिंदू पलायन के लिए मजबूर हो जाएगा। प्रशासन से निवेदन ये है कि समस्या का जल्दी जल्द निपटारा करा जाए। वो बैनामा हिंदू को दे दें, किसी भी को भी दे दें, कितने का दे दें भाई, ग्यारह लाख का ना खरीदा है लो, दर यहाँ के प्रशासन आए थे वो पच्चीस लाख का खरीदा है, हमारे पास तो कोई सबूत है नहीं, हमारे पास तो ग्यारह लाख का सबूत है जब ने बैनामा निकलवाया। और जो विशाल सक्सेना ने अपनी आईडी भी गलत लगाई है, अट्ठाईस पंजाबपुरा की जगह दो सौ चौरासी जाटवपुरा की लगाई है। उसमें हमारे सब रजिस्ट्रार, रजिस्ट्रार और कातिब लोग भी शामिल हैं। ये पूरा पूरा साज है। हमारा प्रशासन से फिर निवेदन है दोबारा से कि स्थिति ना बिगड़े, इस कारण से जब बैनामा जो है हिंदू समाज के किसी व्यक्ति को कर दिया जाए, हमें कोई किसी से लड़ाई नहीं है। कितने का बिक रहा मकान, कौन खरीद रहा, हमें से मतलब है, हिंदू समाज का व्यक्ति होना चाहिए।
हिंदू समाज को करा जाए वरना पलायन करेंगे,
नहीं, बिल्कुल है। देखिए, सबसे बड़ी बात है कि जो मुस्लिम ने खरीदा है वो सामने उनके एक पूर्व बहुमत उन्हीं का है, सराय जिसे कहते हैं, मजार के आगे सराय, सराय में वो लोग रहते हैं, कम से कम उनके परिवार एक हजार परिवार होगा। वो परिवार इधर क्यों आ रहा है जो हमारे हिंदू माहौल में है? इसका मतलब कहीं ना कहीं उनका उद्देश्य है कि हम अभी एक लेंगे फिर दो लेंगे और हम अपना लड़ाई झगड़ा जो भी करके इन्हें पलायन करना है। तो प्रशासन को ये चाहिए कि जांच करे पहले कि मजार जो मुल्ला आया हुआ है बिहार का, कैसे यहाँ पे रह रहा है, किस आधार पर वो मस्जिद को फंडिंग कर रहा है। मस्जिद में देखिए आप कितना फंडिंग करके बढ़ा रहे हैं, उसे देखिए, और फिर ये देखिए कहाँ से आ रहा है। अगर मजबूरी नहीं करता प्रशासन के ऊपर तो ऐसे हमें पूरा आज के माहौल को देखते हुए ये लगता है कि भाई आप सभी देख रहे हो जितने भी पत्रकार है कि कैसा माहौल चल रहा है इन लोग का, हर जगह हुड़दंगी, हर जगह दूंगा गंदी, जो भी अगर दो घुसे तो पूरा सोचते हैं हम पूरा कब्जा करके हिंदुओं को बहुल बाहर कर दें। उसे रोकने के लिए यही प्रशासन से है कि आगे बात ना बिगड़े, दंगा फसाद ना हो। तो हम लोग मजबूरी है भाई, हम लोग शांति स्वभाव वाले जितने भी हैं सब पढ़ा लिखा तबका है,
इस बात को लेकर के आप विरोध कर रहे हैं।
बिल्कुल विरोध कर रहा है, मजबूरी है कि भाई।
तो देखिए, ये जो लोग हैं ये सोसाइटी के लोग, इस मोहल्ले के लोग हैं और लोग सड़क पे हैं, हाथों में सामूहिक पलायन का पोस्टर है और इनका साफ तौर पर कहना है कि सरकार जो है वो उसके बेनामे को रद्द करे और किसी हिंदू परिवार को ही वो घर दे। साथ ही साथ जो लोग हैं यहाँ के स्थानीय, उनका यह साफ तौर पर दावा है कि इस तरीके से एक कहीं ना कहीं एक उद्देश्य के साथ जो है ये घर खरीदा गया है। जो यहाँ के लोगों का दावा है कि धीरे धीरे करके और भी वो घर खरीदें और उसके बाद इन लोगों को मजबूरीवश पलायन करना पड़े। यहाँ के स्थानीय लोगों का ऐसा दावा है। लेकिन मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि जैसा इन्होंने बताया है कि जो आप गली का देख रहे हैं एंट्री पॉइंट, इसके दूसरी तरफ का जो हिस्सा है वो पूरा हिस्सा एक मुस्लिम कॉलोनी है और वहाँ पे तकरीबन हजार परिवार के आसपास लोग रहते हैं, जैसा कि उनका कहना है। लेकिन जो स्थानीय लोग हैं उनका हिसाब तौर पर यह जोड़ते हुए वो बता रहे हैं कि जब उधर हजार परिवार से ज्यादा लोग रहते हैं तो आखिर किसी को भी वो हिंदू मोहल्ले में आने की जरूरत क्यों पड़ी, क्यों उन्होंने 11 लाख की प्रॉपर्टी जो है 25 लाख रुपए में खरीदी है। तो इस तरह के कई सवाल जो यहाँ के स्थानीय लोग उठा रहे हैं और साफ तौर पर उनका यह कहना है कि प्रशासन से मांग कर रहे हैं कि इस तरह के जो सामूहिक पलायन को लेकर के जो वो बातें उठा रहे हैं कि अगर उनकी बात नहीं मानी गई, अगर इसके बैनामे को रद्द नहीं किया गया तो मजबूरी वश इन्हें अपने सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए पलायन जैसा बड़ा फैसला लेना पड़ सकता है।